अब एशिया कप की है बारी विराट ने शुरू कर दी धमा के दार तैयारी नमस्कार मैं हूँ अविशेक त्यागी जी हाँ विराट कोली पर नजर है विराट कोली को लेकर लगातार खबरे हैं कि एशिया कप में विराट कोली का बल्ला कैसा चलेगा पाकिस्तान के खिलाप विराट कोली का अंदाज कैसा होगा, पाकिस्तान के खिलाब क्या विराट कोली पहले जैसा प्रदसंग कर पाएंगे, टीम इंडिया के जीत में क्या विराट कोली अपना योगदान दे पाएंगी, यह तमाम सवाल इस वक्त विराट कोली को लेकर चल रही है, क्योंकि पराने की और उसकी तैयारी विराट कोली कर चुके हैं जी हां विराट कोली मुंबई के मैदान में प्रक्टिस करनी शुरू कर दिया विराट कोली ने विराट कोली का क्योंकि आपको पता है कि विराट कोली मुंबई में रहते हैं और मुंबई में विराट कोली के घर के पास क्रिकेट मैदान है वहाँ पर विराट कोली ने तयारी करनी शुरू कर दिया और इस तयारी के बाद ये कहा जा रहा है कि विराट कोली अब दोबारा से उसी फॉर्म में नजर आएंगे उसी तरीके से बल्लेबाजी करते हुए नजर आएंगे उसी तरीके से चोके छके लगाएं जिस तरीके से पुराना विराट कोली लगाया करता था और अब जब विराट कोली की तयारी शुरू हो गई है तो बस यही बात हर किसी के जहन में है कि वो virat कब आएगा जो विरat वो विरat का शतक कब आएगा जो विरat एक वक्त में नजर आता था क्योंकि साल दोजाव नीच के बाद से जिस ही 70 वे शतक का इंतिजार है वो शतक विरat का आया नहीं है बल्ला लगातार खामोष चल रहा है विराट कॉली के बल्ले से रन आने ही रहे है लेकिन अब जो प्रक्टिस विराट कॉली की शुरू होगे तो अम्मीद है कि पाकितान के खिलाफ एश्यक अपने विराट कॉली का वही रोत्रवतार नज़र आएगा और एशक अपने विराद कोली टीम इंडिया के लिए बैसार प्रदसन करते हुए नजर आई तो विराद कोली की इस प्रक्टिस पर आपका क्या कहना और क्या आपको लगता है कि टीम इंडिया की जीत में विराद कोली एशक अपने एहम योगदान देने वाले हैं कमेंट करके ज़रूर बताइएगा वीडियो चिलेगे तो लाइक करिएगा शेयर करिएगा चैनल को सब्सक्राब जरू करें